साथियों, Delhi police AWO TPO की answer key रिलीज हो गई है। एसएससी ने अपनी ऑफिशियली वेबसाइट पर डाल दिया है। expected cut off के साथ साथ कितने Wrong Questions बन रहे हैं आपके सेट में, उन चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। बट उससे पहले मैं आपको कुछ एक चीज़ें क्लियर कर दूं कि answer key में जो भी क्वेश्चन आपको रिप्रेजेंट करना है, चैलेंज करना है, उसकी लास्ट डेट है 12 तारीख 5 बजे तक आप कर सकते हो। 100 रुपीज़ का चार्ज लगेगा एक क्वेश्चन को चैलेंज करने का। देखो होता क्या है इसमें, यदि आप सेम क्वेश्चन को चैलेंज आप भी करते हो, आपका फ्रेंड भी करता है, तो यदि क्वेश्चन आपका गलत है, एसएससी आंसर बढ़ाएगी तो सभी के बढ़ाएगी। किसी ने भी किया हो आपकी शिफ्ट में तो आंसर आपका बढ़ना है। तो फिर भी आप कोशिश ये कीजिएगा कि जो जो क्वेश्चन आप में आपको डाउट लग रहा है, यदि आपको डाउट है कि ये क्वेश्चन सही है या गलत है, तो आप मुझे कमेंट में भी बता सकते हो, कमेंट में पूछ सकते हो, मेल आईडी दी हुई है, वहाँ पर भी आप मेल कर सकते हो। ठीक है जी। तो आपको चैलेंज बिल्कुल करना चाहिए 12 तारीख तक, 12 तारीख तक 5 बजे तक चैलेंज कीजिएगा। हर शिफ्ट की यदि बात की जाए तो मैंने जहां तक जितनी भी शिफ्ट देखी हैं, जितनी भी शिफ्ट में एग्जाम हुआ है, कुछ शिफ्ट्स में कम से कम 2 क्वेश्चन आपको ऐसे हैं जिनमें एसएससी आपके मार्क्स बढ़ा सकती है। किसी किसी शिफ्ट में 2 से ज़्यादा भी हैं, लेकिन 2 क्वेश्चन का हेर फेर तो लग ही रहा है कि एक या 2 क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में लग रहे हैं जिनके आंसर्स आपके गलत देखने को आपको भी देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे कि कितनी क्या वैकेंसी थी, क्या था सब कुछ उस चीज़ों के बारे में। कि Delhi police की यदि बात की जाए तो 857 वैकेंसी थी अप्रॉक्स। इसमें कितने बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे सबको पता होगा, 16,000 के करीबन अप्रॉक्स बच्चे क्वालिफाई किए जाएंगे। फॉर्म कितने लोगों ने भरा, 50 लाख से प्लस लोगों ने फॉर्म किया, लेकिन ये मैटर नहीं करता है, फॉर्म में अपेयर कितनी हुई ये मैटर करता है। तो अपेयर बहुत कम बच्चा हुआ है, 2.5 लाख के करीबन बच्चा अपेयर हुआ है। सबसे बड़ी बात यह है कि answer key रिलीज हो गई है। और दूसरी बात यह है कि cut off बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि निगेटिव मार्किंग इसमें है ही नहीं, तो सबों ने 100 में से, मतलब पूरे में से 100% क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आए हैं। और कुछ एक के क्या है, तुक्के भी सही निकलेंगे इसमें, बिल्कुल होता है, या तो गलत निकलेगा या सही निकलेगा। तो जो सही निकलता है उसका पॉजिटिव पॉइंट बन जाता है कि पॉजिटिव मार्क्स आपके आ जाते हैं। नॉर्मलाइजेशन बिल्कुल है, यदि आपकी शिफ्ट हार्ड आ रही है तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, मार्क्स आपके बढ़कर आएंगे नॉर्मलाइजेशन के बाद। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे expected cut off की। answer key को जरूर चैलेंज, मतलब क्वेश्चंस को जरूर रिप्रेजेंट कीजिएगा, बेझिझक होके किस तरीके से रिप्रेजेंट करना है। बहुत सारी यूट्यूब पे वीडियोस हैं, आप देख सकते हो, लेकिन रिप्रेजेंट जरूर कीजिएगा, ये मत सोचिएगा कोई और कर देगा। ठीक है, यदि मैं बात करूँ यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी की फीमेल और मेल cut off की, तो मेल में आपके मार्क्स यदि 60 से 64 आ रहे हैं, देखो ये जो मार्क्स है ना, आप अपनी हर शिफ्ट में 2 से 3 या 3 से 4 नंबर बढ़ा के चलिएगा। यदि आपके 58 मार्क्स भी आ रहे हैं ना, तो अभी आपकी cut off क्लियर नहीं हो जाएगी, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन एक ऐसी चीज़ है जिसमें आपके मार्क्स बढ़ेंगे यदि आपकी शिफ्ट हार्ड है तो। ठीक है, कुछ कुछ केस ऐसे भी बनेंगे, कुछ कुछ शिफ्ट ऐसी भी बनेंगी जिसमें आपके 5 से 6 नंबर का आपको इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो गलत हैं, उनको एसएससी उसका मार्क्स देगी आपको, फ्री का मार्क्स आपको मिलेगा। दूसरी चीज़ ये है कि यदि शिफ्ट आपकी हार्ड है तो नॉर्मलाइजेशन का भी मार्क्स आपको इसमें मिलेगा।
55 से 58 यदि फीमेल कैंडिडेट हैं आप और 55 से 58 की cut off आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आप cut off, मतलब इतनी प्रोडक्शन मैं बता रहा हूँ, जो मेरी प्रोडक्शन होती है बहुत ज़्यादा आसपास ही रहती है, कम ज़्यादा नहीं होता है। कुछ लोगों को बुरा भी लगता है, कुछ लोगों को अच्छा भी लगता है। EWS की 55 से 58, ठीक है, 52 से 55 फीमेल के लिए, OBC की 56 से 60। देखो OBC की कैटेगरी में और जनरल की कैटेगरी में ज़्यादा फर्क देखने को मिलेगा नहीं आपको EWS और OBC की कैटेगरी में, ठीक है। 50 से 54 किसके लिए, ये फीमेल कैंडिडेट के लिए। SC के लिए 48 से 52 और SC के लिए फीमेल के लिए 45 से 48, ST के लिए 45 से 48 और 42 से 45 फीमेल के लिए। तो ये एग्जैक्टली पूरी की पूरी cut off है, जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो वहां से आप देख लीजिएगा। और दूसरी बात, सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें नेगेटिव मार्क नहीं थे, तो इतने मार्क्स आपको आपके हर तरीके से आपके आएंगे, ये तो आप cut off को बिल्कुल क्वालिफाई कर लेंगे। पेपर का जो स्टैंडर्ड था वो कुछ कुछ शिफ्ट में थोड़ा सा बढ़ा के दिया था, उसको बिल्कुल मत डरना। ये सेकंड बात थी जो मैं बता रहा हूँ कि यदि आपका पेपर हार्ड है, मार्क्स कम बन रहे हैं, 5-6 नंबर का भी फेर है, तो आप तैयारी में लग जाइएगा और कमेंट करके अपने मार्क्स जरूर बताइएगा शिफ्ट के साथ। Thank you so much for giving your valuable time और जुड़े रहिए इस चैनल के साथ।